जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 15 जून और 16 जून 2021 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से इस वीडियो में। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। 70% लोग वीडियो देखते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इससे क्या होगा कि हमारी जो वीडियोज़ होंगी वो आप तक तुरंत पहुंच जाएंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि नक्षत्रों की बात कर लेते हैं। 15 जून का जो दिन है ये मंगलवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है और इस दिन अश्लेषा नक्षत्र रहेगा। सुबह 9 बजे तक व्याघात नाम का योग बन रहा है, उसके बाद हर्षण नाम का योग बनेगा। अब चंद्रमा की स्थिति इस दिन कर्क राशि में है शाम तक, उसके बाद सिंह राशि में जाएंगे चंद्रमा। सूर्य वृषभ राशि में है शाम सुबह छह बजकर सत्रह मिनट तक, क्योंकि 15 जून को सूर्य का राशि परिवर्तन होगा। सूर्य राशि बदलकर मिथुन राशि में आ जाएंगे और सूर्य मृगशिरा नक्षत्र में ही रहेंगे। दो बड़े अच्छे योग बन रहे हैं इस दिन। सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा रात्रि तक, रवि योग बनेगा अगले दिन तक। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर चौवन मिनट से दोपहर बारह बजकर पचास मिनट तक। ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। अब 16 जून की बात करते हैं तो 16 जून का दिन बुधवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि है, मघा नक्षत्र रहेगा। सुबह आठ बजकर नौ मिनट तक हर्षण नाम का योग बनेगा, उसके बाद वज्र नाम का योग बनेगा। चंद्रमा सिंह राशि में आ चुके हैं और सूर्य मिथुन राशि में आ चुके हैं। सूर्य का राशि परिवर्तन हो चुका है मृगशिरा नक्षत्र में। इस दिन रवि योग बनेगा पूरा दिन और अभिजीत मुहूर्त इस दिन का कोई नहीं है। तो अब यहाँ चंद्रमा की स्थिति दो भावों में है, कर्क राशि में और सिंह राशि में। तो पहले 15 जून के बारे में जानेंगे कि ये दिन कैसा रहेगा। तो ये दिन आप बड़े एनर्जेटिक रहेंगे और ये एनर्जी आपके अंदर इस तरह की होगी कि जो काम आप जितने समय में करते हैं उसको उसके आधे वक्त में ही आप पूरा कर पाएंगे, फिर वो काम कोई भी हो। जितना वक्त वक्त आप अक्सर लेते हैं उससे ज़्यादा, उससे कम आप, आधा कम आप वक्त लेंगे। अगर आप रियल एस्टेट से जुड़े हुए हैं, उससे संबंधित कोई भी कार्य करते हैं, अच्छा खासा मुनाफा देखने को मिलेगा। आर्थिक स्थिति स्ट्रांग करने वाला जो मुनाफा होता है वैसा इन लोगों को देखने को मिलेगा। और अपने परिवार को ज़रा पर्याप्त समय ज़रूर दें, इस चीज़ का ध्यान रखें, उन्हें महसूस ना होने दें कि आपके लिए पैसा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उनके साथ एक अच्छा वक्त बिताएं, चाहे थोड़ा ही बिताएं लेकिन अच्छा वक्त बिताएं, शिकायत करने का मौका ना दें। आपका दोस्त से आपकी मुलाकात हो सकती है, बहुत काफ़ी समय के बाद ऐसा हो सकता है कोई दोस्त आपको मिले, तो बड़ा बड़ा ही सुकून भरा दिन ये आपके लिए रहेगा।
किसी नए उद्योग से आप जुड़ना चाहते हैं और उसमें भागीदार हैं तो आपको थोड़ा सा यहाँ समझदारी दिखानी होगी। भागीदारों के साथ जुड़ने से पहले उनके बारे में सब कुछ जानना आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि आ, ऐसी जगह जुड़ने से पहले लोगों की राय लेना आपके लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट होना चाहिए, क्योंकि भागीदारी उन लोगों के साथ करें जिनकी आपके साथ बॉन्डिंग हो सकती है, वरना जो परेशानियां हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाएंगी। इस राशि के जातक अपने भाई बहनों के साथ अच्छा समय बिताएंगे, मैच खेल सकते हैं, मूवी देख सकते हैं, कोई अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं आप, और ऐसा करने से लोगों के बीच में प्रेम भी बढ़ेगा। अविवाहित लोग जो हैं, जो शादी के योग्य हैं, वो इस दौरान उनके जीवन में ऐसी घटना होगी कि उनके लिए ये घटना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकती है। खुशनुमा घटना जिसको कहते हैं कि जीवन साथी मिल सकता है। घरेलू सामान की खरीदारी भी आप इस दिन करेंगे। स्वास्थ्य का जरूर ध्यान रखें, स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां हो सकती हैं। और आ, किसी नए काम की शुरुआत कर रहे हैं, अगर अकेले आप अपने काम को, किसी को छोटे मोटे काम की शुरुआत कर रहे हैं तो परिवार के सदस्यों को साथ लेकर चलें, वो आपसे बेहद प्रसन्न होंगे। पत्नी पति पत्नी के बीच किसी बात को लेकर अनबन हो सकती है तो थोड़ी सी ध्यान रखें। और ऑफिस के साथी के करीब आप आ सकते हैं। अगर आप लव रिलेशन में हैं तो विनम्रता दिखाएं, विनम्रतापूर्वक पेश आएं, वरना माहौल ख़राब हो सकता है। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। बाकी तो समय अच्छा है, आप अपने जीवन साथी के साथ मिलकर भी किसी काम करने की योजना बना सकते हैं जो आपके लिए अच्छी स्थितियों को निर्मित करेगा। अब 16 जून की बात करते हैं। सूर्य का राशि परिवर्तन सिंह राशि में, यानी आपके 11वें भाव में सूर्य आ चुके हैं लाभ भाव में, और चंद्रमा चंद्रमा आपके 11वें भाव में आ चुके हैं। सूर्य तो मिथुन राशि में है। तो ये दिन आपके लिए कई मायनों में अच्छा रहने वाला है। आप परिस्थितियों का फ़ायदा उठाएंगे, अपने काम पूरे करेंगे, आपका मन भी कामकाज में लगेगा, आपके परिजनों के साथ आपका टाइम अच्छा सा बीतेगा। आ, ऐसा अनुभव होगा आपका जैसे आपके जीवन में, आपकी ज़िंदगी में प्रेम भरा हो। ये आपके परिवार वालों के साथ मिलकर होगा। तो परिवार के साथ बिताने का दिन कहा जा सकता है। आपके परिजन आपके प्रेम को भी सराहेंगे। दोस्तों में और अधिक मजबूती आएगी। आप अपनी ऊर्जा, समय का प्रयोग करेंगे रिश्तों को मजबूत बनाने के लिए। इस तरह की स्थितियां बहुत अच्छी इस दिन को आपके लिए बनाने वाली हैं। अब ये जो देखिए कार्य क्षेत्र में अगर आप कुछ बदलाव करने की सोच रहे हैं तो सोच समझ कर आपको निर्णय लेना होगा, क्योंकि जब आप सोच समझ कर निर्णय लेते हैं तो आपके लिए गए निर्णय जो है वो फैसला जो है वो अच्छे होते हैं। वैसे भी जो तुला राशि के जातक हैं ये बड़ा संतुलन बनाना जानते हैं हर चीज़ में, या इनको ये पता होता है किस व्यक्ति से किस तरह से बात निकलवानी है, किस व्यक्ति को कैसे खुश रखना है। ये इनकी एक बड़ी अच्छी क्वालिटी होती है। इसी क्वालिटी का आप यहाँ लाभ उठाने वाले हैं। बस अपने लक्ष्य पर नज़र रखें और उसी दिशा में केंद्रित होकर काम करते रहें। अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने से आपको कोई नहीं रोक सकेगा। इन स्थितियों को आपको समझना है बस।
अगर आप किसी संस्था से जुड़े हैं, किसी व्यवसाय से जुड़े हैं तो आमदनी होगी। संस्था से जुड़ने पर आपको संस्था की तरफ से किसी चीज़ के लिए सराहा जा सकता है। कामकाज के सिलसिले में यात्रा का योग भी है। ऐसा भी हो सकता है कुछ लोगों का तो पूरी दिन जो है यात्रा में ही बीते, लेकिन ये यात्रा आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी। और इस राशि के जो जातक ट्रैवल का काम करते हैं, ट्रैवल से जुड़े काम करते हैं, तो उनके लिए इस दिन से कुछ अच्छे योग बन रहे हैं। खूब आमदनी होने के योग हैं, बुकिंग होने के योग हैं, ट्रैवल एजेंसी में एक बाहर आने का योग इस दिन कहा जा सकता है, तो उनके लिए भी अच्छा है। अब इस समय देखिए पार्टनर से आपको सरप्राइज मिल सकता है किसी भी तरह का। अचानक से मन में बदलाव आ सकते हैं जो आपके लिए बड़े फायदेमंद होंगे, या आपको अचानक से कुछ अच्छे अवसर मिल सकते हैं 16 जून के दिन। ये अवसर आपको खुश कर जाएंगे, यानी काम काज के सिलसिले में भी खुश कर जाएंगे और पारिवारिक जीवन में भी खुश कर जाएंगे। ग्रहों की स्थिति आज जो है वो ऐसी होगी कि आपकी ज़रूरतें पूरी होंगी और आप अपनी प्रतिक्रिया बहुत अधिक जाहिर करेंगे, फिर वो चाहे जीवन साथी से हो, घर परिवार के लोगों के साथ हो। और ऐसी कुछ रहस्यमयी होगी आपकी जो दिनचर्या है कि कोई समझ ही नहीं पाएगा कि क्या हो रहा है, ऐसी स्थितियां बनेंगी। तो ये दिन आपके लिए, दोनों ही दिन आपके लिए अच्छे कहे जा सकते हैं। स्थितियां आपके फेवर में रहेंगी। स्वास्थ्य के मामले में भी अच्छे आप रहेंगे, धन संपत्ति के मामले में भी, परिवार के मामले में, वैवाहिक जीवन, प्रेम जीवन। तो ओवरऑल 80% भाग्य आपका हर फील्ड में साथ देने वाला है। स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स को मेहनत करनी होगी, मेहनत से आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल सकते हैं। उपाय के तौर पर आपको क्या करना है? उपाय के तौर पर आप आ, पीपल का पेड़ है जो, उसके पास शाम के समय एक दीपक जरूर जलाएं। ये आपको दीपक अगर आप जलाते हैं, प्रतिदिन अगर आप दीपक जलाना भी शुरू कर दें तो भी आपको नौकरी बिजनेस में तरक्की होनी शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।